Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं नेट के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में और ये जो आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं एंथ्रोपोलॉजी पर बेस्ड हैं, जहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं Gender Determination अगर हम करते हैं बोन की हेल्प से तो कितने परसेंटेज तक हम एक्यूरेसी बता सकते हैं। उसके अलावा Stature Determination करने के लिए अलग-अलग काफ़ी सारे फॉर्मूला होते हैं जहाँ से आपके नेट के एग्जाम में क्वेश्चन रेगुलरली बनते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ों के बारे में आज के इस video में हम जानने वाले हैं, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें percentage accuracy of Gender Determination by skeletal remains, तो स्केलेटल रिमेन्स का यूज़ करते हुए हम Gender Determination करेंगे तो जेंडर को फाइंड आउट करने के लिए हम कितनी परसेंटेज एक्यूरेसी तक बता सकते हैं कि जो भी आपको बोन्स मिली हैं, जो भी आपको स्केलेटन मिला है, वो फीमेल का होगा या मेल का होगा। अब ये चीज़ किसने बताई थी? ये एक थे साइंटिस्ट जिनका नाम था क्रॉगमैन, तो इन्होंने बताया था। अब इसमें अगर हमको अगर पूरी तरह से पूरा स्केलेटन मिल जाता है तो हम 100% एक्यूरेसी के साथ बता सकते हैं कि जो भी आपको रिमेन्स मिले हैं वो मेल के हैं या फीमेल के हैं। अगर आपको सिर्फ स्कल या फिर स्कल और पेल्विस दोनों मिलते हैं तो आप 98% तक कह सकते हैं कि ये जो भी है मेल है या फीमेल है। अगर आपको पेल्विस के साथ साथ लॉन्ग बोन्स मिलती हैं तो भी आप 98% तक एक्यूरेट बता सकते हैं। स्कल के साथ अगर लॉन्ग बोन्स मिलती हैं तो आप 95% तक एक्यूरेसी दे सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको सिर्फ पेल्विस बोन भी मिलती है तो भी आप 95% तक की एक्यूरेसी बता सकते हैं। अगर सिर्फ और सिर्फ आपको स्कल मिलता है तो आप 93% तक की एक्यूरेसी बता सकते हैं और सिर्फ अगर आपको लॉन्ग बोन्स मिलती हैं तो उस कंडीशन में आप 85% तक की एक्यूरेसी दे सकते हैं जेंडर को डिटरमाइन करने के लिए। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सी बोन मिलेगी तो आप कितना परसेंट तक एक्यूरेसी दे सकते हैं। तो इसको बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा परसेंटेज के साथ में। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में यूजुअली बनते रहते हैं। ये चार्ट याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है और ये किसने दिया था ये भी आपको पता होना चाहिए कि क्रॉगमैन ने इनके बारे में बताया था। अभी आगे चलते हैं। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Stature Determination की। तो Stature Determination का क्या मतलब होता है? स्टेचर का मतलब होता है हाइट। तो जो भी आपको स्केलेटल रिमेन्स मिल रहे हैं तो उनका यूज़ करते हुए उस स्केलेटन रिमेन्स की हाइट का आइडिया लगाना कि जो भी इंडिविजुअल की वो बोन्स हैं उसकी अप्रॉक्सीमेट हाइट क्या रही होगी, उस चीज़ को डिटरमाइन करना आपका कहलाता है Stature Determination. और ये जो आपका स्टेचर का डिटर्मिनेशन करते हैं, यूजुअली जितनी भी आपकी लॉन्ग बोन्स होती हैं इसका यूज़ करते हुए ही हम करते हैं, क्योंकि लॉन्ग बोन्स की हेल्प से आप किसी भी इंडिविजुअल की हाइट बहुत आराम से, बहुत ईजिली एक्यूरेसी के साथ में फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसी वजह से जो लॉन्ग बोन्स होती हैं वो आइडियल होती हैं स्टेचर को डिटरमाइन करने के लिए। अब यहाँ पर बेसिकली काफ़ी सारे अलग-अलग फॉर्मूला हैं जिसमें से जो मेडिको लीगल प्रैक्टिस में जो रूटीन बेसिस पर यूज़ करे जाते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि जो डॉक्टर्स जो होते हैं जिनके पास जो बेसिकली पैथोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर आते हैं, फोरेंसिक पैथोलॉजी के अंदर आते हैं, जो आपकी स्केलेटल रिमेन्स का यूज़ करते हुए जो भी बॉडी है उसका हाइट का डिटर्मिनेशन करते हैं, Stature डिटरमाइन करते हैं, तो वो यूजुअली दो फॉर्मूला यूज़ करते हैं, जिसमें से पहला आ जाता है आपका कार्ल पियर्सन फॉर्मूला और दूसरा होता है आपका ट्रॉटर ग्लेस्टर फॉर्मूला। तो ये दो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने अलग-अलग फॉर्मूला दिए थे स्टेचर को डिटरमाइन करने के लिए। अभी इतना हो गया। यहाँ पर ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है कि कार्ल पियर्सन फॉर्मूला और ट्रॉटर ग्लास्टर्स फॉर्मूला, ये दोनों फॉर्मूला जो होते हैं स्टेचर का डिटर्मिनेशन के लिए यूज़ करे जाते हैं। ये एज इट इज़ ऐसा ही क्वेश्चन बन के आएगा कि स्टेचर के डिटर्मिनेशन के लिए दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा आपका ऐसा है जो कि Stature Determination के लिए हम यूज़ करते हैं, तो वो आप इस तरह से कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली ऐसे भी पूछ सकते हैं कि आपका जो ट्रॉटर ग्लास्टर फॉर्मूला है वो किस पर्पज़ से हम यूज़ करते हैं, Stature Determination के लिए, Gender Determination के लिए, एज डिटर्मिनेशन के लिए, या फिर नन ऑफ दीज। तो इस तरह से भी आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो इस वजह से इसको एग्जैक्टली ऐसा ही याद कर लीजिएगा। अभी आगे चलते हैं और यहाँ पर कुछ और भी आपके सामने फॉर्मूलाज हैं। तो ये बेसिकली आपके सामने फाइव फॉर्मूला हैं, ये भी आपको एक बार देख लेना है। तो इसमें क्या रहता है, जो आपकी फिंगर टिप्स होती हैं, जैसे कि आपके आर्म्स हैं तो आर्म्स को आपको स्ट्रेच करना होता है और स्ट्रेच करने के बाद में आपको अपनी बॉडी से आउटवर्ड्स आपके हैंड्स को स्ट्रेच करना है। मान लीजिए ये इंडिविजुअल है, ये इसके हैंड्स हैं, तो हैंड्स को आपको इस तरह से स्ट्रेच करना है। अब हैंड्स में जो आपकी मिडल फिंगर होती है, राइट और लेफ्ट दोनों हैंड्स की, उनके बीच की आपको इस तरह से हाइट को मेज़र करना होता है। तो ये वाली जो डिस्टेंस निकल कर आएगी वो ओवरऑल बॉडी की हाइट हो जाती है। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, the length between outstretched tips of finger tips of two middle finger, यानी कि आपका एक राइट हैंड के मिडल फिंगर, एक लेफ्ट हैंड के मिडल फिंगर, उसके बीच की जो डिस्टेंस होती है अपने आर्म्स को स्ट्रेच करने के बाद में, तो वो पर्टिकुलरली उस इंडिविजुअल की हाइट हो जाती है। उसके अलावा नेक्स्ट फॉर्मूला क्या है, लेंथ ऑफ वन आर्म, एक हाथ की एक आर्म की आपकी जो लेंथ है उसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि जो आपकी लेंथ होगी आर्म की उसका डबल कर देंगे, और उसमें जो क्लाविकल होती है उसके लिए हम थर्टी सेंटीमीटर लेंगे, यानी कि दो क्लाविकल हैं तो दोनों क्लाविकल्स के लिए हम थर्टी सेंटीमीटर साइज ले लेंगे, और फोर सेंटीमीटर जो रहता है वो हम स्टर्नम के लिए ले लेंगे, और ये सब कुछ हम ऐड करेंगे। तो आपको करना क्या है, बस आपका जो आपका कोई भी आर्म आपको मिला है उसका आपको डबल करना है और उस डबल में आपको थर्टी सेंटीमीटर प्लस फोर सेंटीमीटर को ऐड ऑन कर देना है, तो जो भी आपका निकल के आएगा वो आपकी इस इंडिविजुअल की बेसिकली वो हाइट हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर 30 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर क्यों ऐड किया गया है वो भी यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है, तो आप इसको एक बार रीड कर लीजिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगला फॉर्मूला है कि आपको vertex to symphysis pubic length, यानी कि जो आपकी, मान के चलिए मैं क्लियर कर देती हूँ, फिर से बताती हूँ आपको। ये एक ह्यूमन बॉडी है, इसका वर्टेक्स क्या होता है, जो आपका हेड रहता है, तो हेड में सबसे आपका अपर पॉइंट जहाँ पे आपका सबसे ज़्यादा हाइट रहती है उसको हम बोलते हैं वर्टेक्स। ये आपका एक लैंडमार्क होता है आपकी बॉडी का, जो कि आपका वर्टेक्स कहलाता है, आपके हेड में आपको देखने को मिलता है। तो वो हो गया आपका वर्टेक्स। और प्यूबिक सिम्फाइसिस, तो प्यूबिक सिम्फाइसिस क्या है, जो आपकी पेल्विस बोन होती है उस पेल्विस बोन का जो आपका लास्ट पार्ट होता है, आपकी जो पेल्विस का लास्ट पार्ट होता है वहाँ से लेकर के वर्टेक्स तक की हाइट जो होती है उसका आपको डबल कर देना है, तो वो किसी भी इंडिविजुअल की हाइट हो जाएगी। या फिर इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि वर्टेक्स टू सिम्फाइसिस प्यूबिक की जो लेंथ रहती है, वर्टेक्स से लेकर के प्यूबिक सिम्फाइसिस के बीच में जो भी डिस्टेंस होती है वो किसी भी इंडिविजुअल की हाइट का हाफ होती है। यानी कि अगर आपकी हाइट अगर हम मान के चले 160 है तो आपकी vertex to pubic symphysis length जो है वो आपकी 80 सेंटीमीटर्स निकल कर आएगी। ठीक है, तो वही चीज़ आपको यहाँ पर करनी है कि अगर वर्टेक्स टू प्यूबिक सिम्फाइसिस तक की लेंथ जो अगर आपकी है वो 80 सेंटीमीटर्स आ रही है तो आपको इसका जस्ट डबल कर देना है, तो आपके सामने उस इंडिविजुअल की हाइट निकल के आ जाएगी। तो ये इतनी चीज़ हो गई। इसके बाद में आपका नेक्स्ट फॉर्मूला जो है वो है थर्ड फोर्थ नंबर का। यहाँ पर क्या होता है, sternal notch to pubic symphysis length. अब स्टर्नल नॉच क्या होता है, जो आपका स्टर्नम होता है जिससे आपकी सारी रिब्स अटैच होती हैं, उसमें आपकी स्टर्नल नॉच होती है एक, जिस जगह पर आपकी बेसिकली क्लाविकल बोन्स आके अटैच होती हैं उनके सेंटर में एक स्टर्नल नॉच होती है, वहाँ से लेकर के आपकी जो प्यूबिक सिम्फाइसिस लेंथ है वहाँ तक की आपको लेंथ मेज़र करनी है और उसमें 3.3 मल्टीप्लाई कर देना है, तो उससे जो भी आपके सामने आपके डेटा आएगा वो उस इंडिविजुअल की हाइट हो जाएगी। तो ये हो गया आपका। इसके बाद में नेक्स्ट है आपका इंटायर स्केलेटन की लेंथ, यानी कि पूरा जो आपका स्केलेटन होता है उस पूरे स्केलेटन की लेंथ आपको लेनी है अगर आपके पास पूरा स्केलेटन अवेलेबल है, उस कंडीशन में बात हो रही है। और उसमें 2.5 से 4 सेंटीमीटर का मार्जिन ले लेते हैं क्योंकि उसमें कुछ सॉफ्ट टिश्यूज़ भी अवेलेबल होंगे। अगर आपके पास स्केलेटन सिर्फ अवेलेबल है तो ही बात हो रही है यहाँ पे, तो इस तरह से आपके सामने हाइट निकल कर आ जाएगी। क्योंकि जैसे कि आपके सामने सिर्फ स्केलेटन है तो उस स्केलेटन के ऊपर भी कुछ टिश्यूज़ लगेंगे और उन टिश्यूज़ को काउंट करने के लिए यहाँ पर point two point five to four centimetre का एड ऑन कर दिया जाता है।
आपकी पूरे स्केलेटन की लेंथ में। तो इस तरह से आप अलग-अलग फाइव फॉर्मूला हैं जिसकी हेल्प से आप स्टेचर यानी कि हाइट का डिटर्मिनेशन आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम डिस्कस कर लिए हैं, उम्मीद करती हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इसके स्क्रीनशॉट आपको हमारे फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पर अवेलेबल हो जाएंगे, तो वहाँ से जाकर आप इनको एक्सेस कर सकते हैं। बाकी जो पीडीएफ रहती हैं वो टेलीग्राम पर अवेलेबल हो जाएंगी। हाँ, एक चीज़ और, क्वेश्चन डॉक्यूमेंट्स का जो सेकंड पार्ट था वो मैंने अपने टेलीग्राम पर, बेसिकली जो टेलीग्राम का चैनल है वहाँ पर मैंने शेयर कर दिया है, तो वहाँ से जाकर आप उसको ले सकते हैं। और बेसिकली जो WEBSITE है वहाँ पर बहुत सारे एमसीक्यूज़ आपकी प्रैक्टिस के पर्पज़ से अवेलेबल हैं, तो वहाँ से जाकर आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच सके। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.